जैसे अभिशेक ने कहा मेरा भी एक सपना था लता जी आशा जी के साथ कोई भी ऐसा गाना रेकॉर्ड करे जो मेरी फिल्म का हो मेरी फिल्म के लिए हो और ये वाकि एक ड्रीम कम ट्रू है कि आशा जी ने अग्री किया ये करने के लिए लेकिन आशा जी को एक एक तरह से गाना कैसा लगेगा तो वो और उसमें चारचांद लगा सकती थी लेकिन जैसे आप जानते हैं कि आजकल गाने कोई गाता नहीं है स्क्रीन पे सारे बैग्राउंड गाने होते हैं सिंक नहीं लिफ सिंक नहीं होता है तो थोड़ा सा मुश्किल था मुझे उन्हें समझाने के कि यह सिर्फ एक सिट्विशनल गाना है, एक मोड गाना है, और सबसे ज्यादा जरूरी बात, बहुत ही एहम बात यह है कि एक सिंफनी है, और आशा जी ने आज तक, जैसे अभिशेक ने बहुत सही कहा, एक सिंफनी नहीं गाया था, सब कुछ गा चुकी थी वो, इतने सालों में, लेकिन वेरीस स्थी होगी चैने साली शोरी सेंपनी है तो लिए शाजी ने शोरी कि ए खेश्री समकर चाहत .न्ट एन च्छिट स प्रितन और भॉस्ट इवोगेटिवली कंपोस्ट नंबर अफ दियर प्लीस लिसन तो इट अभिशेक इंसल्फ इस गाने को बहुत खूबसूरत से शब्दों से पिरोया है मानमेंदर जीने जिन्होंने मेरे लिए पान सिंग दोमर जैसे बहुत सी फिल्मों में लिखा है तो आशा जी ने गाया है गुस्ता की माफ कीजे क्योंकि मैं अटेंट करूंगा इस इस फीमेल सॉम जीतु जी विल स्टाट विट ओपनी नोट रुत भीगे है घराई की पल के मून देवां पर बोजाएगी जो गई तो दे गई एक लाहे में लिफटी जिन्दगी रुत भीगे तन गराई की बलके मून देवां तो बोजाएगी जो गई तो दे गई एक लाहे में लिफटी जिन्दगी तो जिन्दगी के जो बदलते हुए मौसम है उसका गाना है यह रुत भीगे तन घर आई थी पलके मून दे वापत हो जाएगी जो गई तो दे गई एक लंहे में लिफटी जिन्दगी पलको के पालने जिसको गाया है श्रेया गोशाल ने और इसा एक और वरजन है जो शान जी ने गाया है जो अनन जी की खूबसुरत फिल्म है उसमें एक रिष्टा है बिट्वीन प्रोटाइगनिस्ट जाकिदा एंड एक ऐसे इंसान जो जिन्दगी के एक ऐसे मोर पे है जहां उसे लगता है कि आगे कुछ रस्ता ही ने बचा उसकी जिन्दगी में अचानक आती है एक खूबस जिसके साथ एक अन्होना सा रिष्टा जो है वो शुरू हो जाता है और इस रिष्टे के जो अलग-अलग पड़ाव है इस रिष्टे के जो अलग-अलग मोर है खूबसुरत लमहे है उनको हमने पिरोया है इस गाने में पलकों के पालने में आखों के जूले में एक सपना व्हेत्टा सैनल, तजय को लिखनип टीम लिखनेश, यिस सहींहें अधेंड किपर स्चुछ सित्वाइब लगाई, बिल्या पहरो belongsुट था, लिखनेश बीख में भी अइखीक को साइब दे घा गिं मेत से अधु को आधाने हैश। Arensch भीle निएम ते यहास। लाग्यर को इचावका इच्ट हünf लेखिंग वर लीएक अऩी हैश। वित लिए Bunu हो जिए इंगे और आदु समांट लेक्ट लीडीड करूने से अधर लैश्ट अधावगा तो थेस्टे़टीसे इस हैं थे उटीफ्यूटीटीश देपना फैंट इसलिटेप्रॉटीटीश द्स्टेप्टीश के छिए राप्ना और बॉट्टीश स्टीजब सेलिए थे बीकॉटीश मैं इसलिए लॉटीश भीने वे सीर्या ओष्यूल गोश्यूटीश ऑारन प्टे मैं व्यूजद आपिशेक तर ये जाजी नूजी जाज़ खिए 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 हुआ हुआ है पल्कों के प्याओंदी आखों के जूले में सपना प्लाई काजे की दोरी से आंसों की लोरी से पल्कों पे जूता वो सपना बढ़ा देरे से हौले अजरारे नैरे तुम सुरच के केरों तो चुप की छिडा बोली हो सपने आजो तेरे से पूरे चला है तो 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 देरा पल्कों के पाले में आपों के जूले में सपना प्लाई आसों की डोरी से खाजन की लोरी से पल्कों पर छोड़ता वो सपना बढ़ा देरे से हौले ते गजरारे नैरे तुम सुरच के केरों तो चुप के छिडा पाले तो पाले प्लाई अच्छ के छोडिए तू ओच मेरे से पाले चला है तुम तर था कनेरा अच्छा मेरे से ओड़ो तो तो आदा तो तो दो तो तो जोड़ को खागे बूटा यूका रादी बुल्व बादे बंदर आदर कसे बंदर कर दोब और फटोड़ी में बुड़ाद जानता हूं पोड़ावत बॉड़ाद निए अखेल नहीं मेरे खाल को पासने कि अगर भाज है जो गये जो गये जेंगे कि वह लगए तोड़ाप आध्या वह भूग लगिये वह ब्हूग है तोब अगलिए like you said there's no tricks out there there's nothing there's just soul there's a soul there's a feel to cute are you son real I mean a musim I think I'm going to add to the fact that just up make a happy lambi race ke gaane hain walkie main is unkar laga hi lambi race ke gaane congratulations please give it out I'm honored to have your music my brother pleasure Jackie does work with the finest starting from Rahul Dev Varman to every possible greatest composer to unki zuban se ye baathe sunke ronk te khaede ho rye kya baathe mein chahunga ki humare producer sahab hai haanand chukla ji ho do love's kahein music ke baare mein mujhe kuch kehne ki jura thai kiya jitne emotional mein dekh raha houm aap loog ho rhe hai so mahal waisi vata raha hai ki music mein kya hai eek aisa jo song hai bairi badra thank you so much dada thank you so much dada thank you so much anand ji thank you so much abhishek ji thank you thank you so much we'd like to also request our friends from the media if you all have any questions well please go ahead yes yes ah ah aap ki matlab image is film se consolidate ho gi a musical hero job ko kabhi mana ni ga lekin right from the beginning hero se leke rangila se leke 1942 etc etc what have you to say on abhishek irae's music after working with stalwarts like lakshmikanth peyarlal rahman and others ah ah blu paleta sabko baut baut piyar joe either hi there so enjoy yourself ah i hope you guys liked it and ah musical subhaj ji nye mei ko action musical hero bana ya tha meri bansuri ke dhun sun ke shayad tu paida bhi hoa ho ga ha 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 bada na raring well yeah ii wo romance chalda nha rajee us work so subhaj ji nye ekhaad mea flute or ekhaad mea banduk dee dhya tha mariaa se banduk nikal dhya hali fluit dhya hoah hai madhla music dhya hoahoi यह सोल है पुछ प्श्र का सूल भी मिजशिक है यह गरांड है हमेशा होता है आडियो विश्वल बोलते हैं तो अडियो का कमाल है और जिस हुसाब से अननत अपनी संसिट्थी बोग जिल से कराता है गडिवाद से लागे, इतना अच्छा काम करना, बोगडी बादे दालिंगे. God bless you. My second question, my second question is for Abhishek. Sarfaroosh was probably the first film where individual songs were credited in the end titles, you know, हरेखका singer, lyricist, etc. You have credited the singers in the poster itself. So, how do you feel about this? Do you foresee a situation where ऐसे होता रहेगा, सिंकर्स को इपनल्स दी जाएगी? This credit is a rebel, a rebellious composer who's trying to fight a system which is taking Hindi music, Hindi film music out of the veins of cinema. So, we used to see playback Lata Mangeshkar, Mohamed Rafi, coming at the very beginning of the film. वहां से मैंने देखा धीरे धीरे करके, जो हमारे शाने, MBA लोग हैं, जो पैकेजिं करते हैं, उन्होंने सिंगर्स को हटा के N-Credits में डाल दिया. फिर मैंने देखा कि N-Credits में Spot Boy, Light Boy, Accountant उसके भी बाद में डाल दिया. तो ये एक प्रतिवाद है, ये एक rebellious composer ये कह रहा है कि music यहीं आना चाहिए. Is there anyone else who would like to ask any question? Guys? Yeah, yeah. Hello, Jagu Dada. This is Raviv from ABP News Channel. Jagu Dada, Hero वो फिल्म थी, जिसने आपको आपका नाम बनाया और आपको वो पॉप्लारिटी दिलाई, जो हर एक एक अक्टर चाहता है. Over the years, पिछले 40 सालों में बहुत कुछ बदल गया इंडस्ट्री में. पहले बहुत जादा टेक्नोलोजी नहीं हुआ करती थी, बहुत प्रोफेशनल नहीं हुआ करते थे लोग. आप किस तरह से इस पूरे चेंज को देखते हैं? इंचालीस सालों में क्या कुछ बदल गया है? और अज अन आक्टर आपके लिए कितनी बड़ी जॉर्नी रही है? जजबा नहीं बदला है, भीड़ो, बाकी सब बदल गया है. प्लाटफॉर्म्स बदलते रहें, जजबा वहीं का वहीं है. इंदुस्तानी बहुत जजबाती एगड़ो, they love emotions, they love all these things. उनको emotions, सबसे बड़ी चीज़ें, वो कैसा बदलेंगा? टेक्नालोजी से क्या फर्क पड़ता है, डालेंगा, help हो जाता है. मगर, feelings are feelings. जगुदादा, आपने अपने 40 साल के करियर में बहुत बड़े-बड़े stars के साथ में काम किया, आपने contemporaries के साथ में काम किया, एक कोई अधूरी ख्वाइश जो आपकी रहे गई हो, इन 40 सालों में? नहीं, डालिंग, मैं हुआशे तु इतनी सावी है के बहुआ बताओं तो भारी बड़ जाएगा, मतलब, देव साब ने मुझे इस इंडस्ट्री में आने की जगा दी, स्वामी दादा, तो मेरे हाद में देव, हम बोलते दो, देव मेरा नाम है, देव बोलो यार, सो सिर्वाद सिमा हीदर आई लाए बड़ू, मेरा उधर ही तामना पूरा हो गया, क्रिके मेरी ममी मेरे को बुथ इंफ्लूंस्ट थी ममी, देव साब धरम जी, तो देव साब वासे मैं हुआ रिली के रिस्पेटे थूराउट, जब पिच्छेरे भी देखे तो बहुत सारे चिल्दर उड़ाए गाने पे हर गाने पे, मॉनिंग शोर में, तो उन्होंने मेरे को इंट्रीव किया, उसके बाद में नहीं सोचा, जो मेरे को बड़े सब बड़ों की इज़त की, मेरा दिल में ऐसा कुछ रही नहीं कि कितने चले गया है, मैं कितनों के साथ काम करना इसके आलावा, देव साथ कि अश्मी जी, फिल कभी देलिव साथ, राज साथ, इनकी बिचे नहीं स्टाइल, इनकी रुमांस, इनका दोनों का स्टाइल मुझे बहुत परसंता, तो परिसे जमा जमा जितना होता था निकल लेते थे मॉनिंग शोर में, साथ में लेके परिस जान साथ, परिस अश्मा चुछ झांता का छलुट, कि अज़नी बहुत दिनों के बाद आपके फिल्म हमा आ रही है, इस एक यज क्या खासिएट थी, कि आपने इस फिल्म को पbekyshe रही है। कई बार फिल्मों के गाने हिट हो जाते हे और फिल्म थोड़ी सी पीछे रह जाते हैं कही बार फिल्म की चौूरी, स्क्रेप्ट, प्रेजटीशन,ITEस और आपने इस फिल्म को इसका कामूरी क्या जाते हैं दालिए इतना सोचा ने, आनंद मादेवन को देखा, इनके लाइन, कहानी की लाइन सुन दिया मैंने, कैसी इसी बात है, इतना सुना है नहीं लंबा जो, मेरो कुछ नहीं सुना है, खाली एक मुद्दा बता जिया है, जो इनसान हार चुका है, वो किस तरह से वापिस से जीत मुझे तरह मालूम ही नहीं था, मुझे में सिर्फ आनन महादेवन को देखा था, वसा, बसा, वसा. That was my inspiration. He came to me. He is a colleague. He is my director. He is an actor, stage. He is a lot of things. He is a writer. So, मेरो मालब हूमें सही हात में है. मेरको लिया तो समालना बडता है, पीट पे जहाड हुगता है. तो पानी दालते रिना बड़ता है छो पीत पर जाड होगा लिया है I hope you are you nurturing the tree, I hope you guys like me in the film I tried my best, I hope I तेरा जो मेरे पर responsibility दो मेरे पर हरो से किया, वो हरो सा तेरा सही हो जाए बस बढ़ो There are three things that are going to make a big come back in this film, life, music and Jagooda Ghan Wonderful, we are going to take one final question, yes, final question Anand sir, hi, Naveen from E24, मेरा स्वाल आप से है कि ये सुजीद सेन की डाइरी, परसनल डाइरी पे आधारित है तो क्या कुछ इसमें आपने भी कुछ Cinematic Liberty ली है, कुछ हमें कुछ अलग देखने को मिलेगा उनके डाइरी से दूसरा, दूजार अठर में ये फिल्म रिलीज होने वाली थी, लेकिन आज इस साल के अंत में ही ये डिसीजन क्यों लिया गया, इस फिल्म को रिलीज करने के लिए, मतब ये पूरा साल भी था जहां तक सुझीदा का सवाल है, सुझीदा वो शक्स हैं जिन्होंने सारांश और अर्थ जैसे फिल्म लिखी है उसी से आप समझ सकते हैं कि ये फिल्म कितनी सेंसिटिव हो सकती है और कितने दिल को छू लेने वाली कहानी है और सुझीदा हमेशा र्रीयल लिफटा र्रीबसक्ता डर्यरियल लिख fusion कि रू मीश्य। ज़ लूट ज़ट इन दिल्स विल्म are actually from real life and he put them together in a beautiful screenplay which we adapted and we sort of you know broadened out into a feature film as far as why the film is being released now well there's always a time and a place for things to happen in life why Mughalism was released 20 years after it was made I don't know but it's the best Hindi film I have heard of and we all know about why Pakistan was released 15 years after it was made I don't know but then Pakistan was one of the biggest hits why Paan Singh Tomer was released five years after it was made he knows better because he did the music and why so many other films but then I think every film finds its place maybe if it was released earlier you would have said like most of the they said you know label most of myself oh it's ahead of its time you know I don't know what that means but now now that we've gone through this very very bad phase in the last three years you will find this film so relevant so topical and so timely that this will come this is probably the vaccine that we need after what we've gone through so this is the film that you've got to see and I promise you this is going to be a very very different cinema experience it's after a long time that you will take back a film home with you after the theatre lights come on I promise you that this will live with you wonderful thank you thank you so much may I also add that let's hope that this is the only positive thing we get like you said the vaccine and since we have been running away from something called as positive during corona this positivity is what we need thank you once again thank you so much and yes maybe once again watch the trailer I request with the sound please with the proper sound please join us